तो हाय दोस्तों, welcome to future coaching. देखिए b.ed first year की वीडियोस भी हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। तो b.ed second year की जो वीडियोस हैं वो तो मैं पहले ही डाल चुका हूँ अपने चैनल में, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। b.ed second year की वीडियोस ज़्यादातर मैंने कंप्लीट ही कर दी है, सिलेबस लगभग ऑलमोस्ट कंप्लीट है। तो First Year में देखिए जो पहला सब्जेक्ट मैंने उठाया है वो है growing up as a learner, यानी अधिगमकर्ता के रूप में विकास। अब देखिए मैं क्वेश्चन जो लूँगा इसमें पाँच यूनिट हैं आपके पास, छः यूनिट हैं सॉरी। ये देखिए first second third fourth fifth and six, ठीक है। तो इसमें सब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हैं ये सब, psychology and learner, human development, learning motivation, mental health, personality and intelligence and creativity. देखिए आपको मैं एक चीज़ समझा दूँ रियलिटी कि बीएड में आपको पेज भरने हैं, मतलब जो क्वेश्चन है आपको मिला है उसको उसके पेज भरने हैं और आपको थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, आप अपने मन से भी उसमें आंसर ऐड कर सकते हैं। ये नहीं कि जो मैंने पढ़ाया एग्जैक्ट वैसा ही आपको लिखना है, ऐसा कुछ नहीं है, आप अपने मन से भी इसमें ऐड कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि अगर आप जैसे आपको अच्छे नंबर लाने हैं, अबव सिक्सटी परसेंट लाने हैं, फर्स्ट, फर्स्ट डिवीज़न लानी है, तो ज़रूरी नहीं कि आप छः की छः जो है यूनिट कंप्लीट करें। आप चार यूनिट भी कंप्लीट करेंगे ना छः में से अच्छे से, तो आपके सिक्सटी के सेवेंटी अबव आ जाएंगे। हम्म, क्योंकि ऑप्शन बहुत होते हैं क्वेश्चंस में, बहुत ऑप्शन होते हैं। तो लेकिन आप जितने भी आप जितने भी आप मतलब ये यूनिट्स पढ़ रहे हैं, चार अगर आपने पढ़े तो चार वो अच्छे से पढ़िए। अब ऐसा ना हो कि चार आपने पढ़े तो छः के छः हैं, लेकिन सब हवा हवा में थोड़ा इसका आता है थोड़ा इसका आता है, तो आपके नंबर जो हैं पचास परसेंट साठ परसेंट से ऊपर नहीं आएंगे। लेकिन अगर आपने चार यूनिट अच्छे से तैयार कर लिया, जितना मैंने पढ़ाया उतना पढ़ लिया, ठीक है, तो चार यूनिट कवर करने के बाद ही आपके जो है सेवेंटी परसेंट के आसपास आ जाएंगे। ऐसा नहीं है मैं पढ़ाऊँगा आपको सारी यूनिट्स, लेकिन अगर आप चार भी अच्छे से पढ़ते हैं, सारे क्वेश्चन पढ़ते हैं, तो आपके चार में ही अच्छे नंबर आ जाएंगे, ठीक है। तो देखिए ये पहला क्वेश्चन है, इसमें लिखा है दो हज़ार अठारह में आया था, शिक्षा मनोविज्ञान एजुकेशन साइकोलॉजी क्या होती है। तो ये क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि पहले आता था, अब तो इसके चांसेस बहुत कम है। मैं आपको पहले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ाऊंगा यूनिट फर्स्ट का। देखिए ये क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल न्यू पैटर्न पे पढ़ा रहा हूँ मैं आपको। ये देखिए क्वेश्चन दो हज़ार दस, ग्यारह, सत्रह, बारह, सोलह, तेरह, बाईस, इतनी बार आ चुका है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है आपका कि शिक्षा और मनोविज्ञान में क्या संबंध है, मतलब एजुकेशन है और जो साइकोलॉजी है इसमें रिलेशन क्या है। मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए, मनोविज्ञान शिक्षा को कैसे प्रभावित करता है, मतलब जो साइकोलॉजी है उसका एजुकेशन पे क्या असर पड़ता है या एजुकेशन का साइकोलॉजी पे क्या असर पड़ता है, दोनों क्वेश्चन आपको जो है बना के दिए जा सकते हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आइए शिक्षा पे। शिक्षा शब्द संस्कृत के शिक्ष धातु से बना है, ठीक है, इसका अर्थ है सीखना। भाई एजुकेशन का मतलब क्या है, सीखना। जैसे एजुकेटम दो शब्दों से बना है, ई और ड्यूको से मिलकर बना है। इसका मतलब है <clears throat> एडुकेटम के, के में समांतर एक शब्द एडुकेयर है, इसका अर्थ क्या है, शिक्षित, शिक्षित करना, उठाना, सामने लाना, नेतृत्व देना, ये सभी अर्थ शिक्षा की प्रक्रिया की ओर संकेत करते हैं, ठीक है। ई का मतलब क्या होता है, अंदर, और ड्यूको का मतलब बाहर आने का रास्ता, यानी अंदर से बाहर की तरफ बढ़ना, आप छोटे से बड़े की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, यही एजुकेशन आपका है। तो अब एजुकेशन भी लोगों ने अलग अलग चीज़ें बताई थी आपको। देखिए ये जैसे एग्जांपल देखा है गांधी जी, पेस्टोलॉजी, कॉलिंसनिक, तो इनके, इनमें से किसी एक का भी अगर आप डेफिनेशन लिखते हैं तो एग्जामिनर जो है, जो आपकी कॉपी चेक करेगा वो आपसे खुश हो जाएगा, उसे लगेगा हाँ बच्चा जो है पढ़ कर आया है। तो ये अगर आपको हार्ड लग भी रहे हैं तो गांधी जी तो अपने ही देश के हैं, इनका तो आप याद रख सकते हैं। गांधी जी ने क्या कहा था, शिक्षा से मेरा तात्पर्य है बालक एवं मनुष्य के शरीर, मन एवं आत्मा में सर्वांगीण एवं सर्वोत्कृष्ट विकास। ठीक है, तो गांधी जी क्या कहते थे कि अगर मतलब शिक्षा जो है उसके गांधी जी के अकॉर्डिंग ये था कि चाहे कोई बच्चा हो या मनुष्य हो, उसके शरीर में, मन में, आत्मा में हर तरीके का विकास होना चाहिए और अच्छे से अच्छा विकास होना चाहिए, यही शिक्षा है। अगर डेवलपमेंट हो रहा है तो यानी विकास है, यानी शिक्षा है। ठीक है, बाकी इन्होंने भी पेस्टोलॉजी ने भी बताया था शिक्षा मनुष्य की जन्मजाति शक्तियों का स्वाभाविक समरस प्रगतिशील विकास है। कॉलिंसिक के अनुसार शिक्षा मानव की शक्तियाँ निहित योग्यताओं का विकास है। तो सबने अलग अलग तरीके से शिक्षा को परिभाषित किया था। आप लिख सकते हैं, आप ये लोग, आप लोग ये लिखेंगे कि अलग अलग विद्वानों ने शिक्षा को अलग अलग परिभाषा परिभाषित किया है, तो शिक्षा की कोई एक डेफिनेशन नहीं है, ये आप लोग लिख सकते हैं एग्जाम में कि शिक्षा की कोई एक परिभाषा नहीं है, अलग अलग विद्वानों ने शिक्षा को अलग अलग रूप से परिभाषित किया है। लेकिन शिक्षा का मतलब क्या है, शिक्षा का मतलब विकास से है कि विकास होना चाहिए। हम्म, फिर आ जाइए कि साइकोलॉजी का अर्थ क्या है। भाई इन दोनों में रिलेशन दिखाना है शिक्षा और साइकोलॉजी में, तो इनको आपको पता होना चाहिए पहले कि शिक्षा क्या है, साइकोलॉजी क्या है, फिर इनका प्रभाव दिखा दीजिए। तो साइकोलॉजी देखिए, मनोविज्ञान क्या है, विकास दर्शन शास्त्र से हुआ है, दर्शन शास्त्र से मनो-, मनोविज्ञान का विकास हुआ है। अब मनोविज्ञान का देखिए बहुत अलग सिस्टम है। पहले क्या हुआ था, दर्शन शास्त्र में से विकसित होने के कारण मनोविज्ञान को पहले क्या कहा जाता था कि आत्मा का विज्ञान, मतलब आत्मा के बारे में अगर आप पढ़ रहे हैं तो मनोविज्ञान है। फिर बाद में इसे क्या कहा गया कि इसे दिमाग का कहा जाने लगा, मस्तिष्क का विज्ञान कहा जाने लगा। उसके बाद फिर आप लोग किस पे आए, चेतना का विज्ञान, यानी सबसे पहले किससे शुरू हुआ मनोविज्ञान, हमने सबसे पहले शुरू किया आत्मा से। आत्मा से हम लोगों ने कहा कि ये मस्तिष्क का विज्ञान है, फिर हमने कहा ये चेतना का विज्ञान है। लेकिन आज जो मॉडर्न टाइम में चल रहा है उसे हम लोग मानते हैं मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना जाता है। ठीक है, मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी देखिए दो शब्द से बना है, साइको एंड लॉग्स। साइको का मतलब है आत्मा और लॉग्स का मतलब विज्ञान, यानी साइंस ऑफ सोल, आत्मा का विज्ञान। ठीक है, तो लेकिन ये आत्मा का विज्ञान काफ़ी पहले कहा जाता था, अभी से क्या कहते हैं कि व्यवहार का विज्ञान माना जाता है मनोविज्ञान को अब। ठीक है, तो मैकडूगल के अनुसार मनोविज्ञान आचरण या व्यवहार का सकारात्मक विज्ञान है, यानी साइकोलॉजी जो positive science of conduct and behaviour, ये इन्होंने कहा था मैकडूगल ने। बोरिंग नाम आप याद रख सकते हैं, आसान है बोरिंग करना, बोर हो जाना ये आसानी से याद रख सकते हैं आप लोग। तो बोरिंग क्या है, मनोविज्ञान मानव प्रकृति का अध्ययन है, psychology study of human nature, यानी इनके अनुसार ये कह रहे थे कि मनोविज्ञान बस मानव की प्रकृति देख लो कि ह्यूमन, ह्यूमन का, इंसान का नेचर कैसा है भाई, उसका व्यवहार कैसा है, वही बोरिंग है, बोरिंग ने कहा है। और यही आजकल चल रहा है कि व्यवहार के बारे में पढ़ना। कॉलिंसिक ने भी कहा था मनोविज्ञान मानव व्यवहार का विज्ञान है। आप psychology is the science of human behaviour, human nature human behaviour लगभग सेम वर्ड है, दोनों ने यही कहा था, आप लोग याद रख सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले हम लोग दिखाते हैं पढ़ते हैं कि शिक्षा और मनोविज्ञान में संबंध क्या है। देखिए, शिक्षा मानव के ज्ञान एवं कला कौशल में वृद्धि। शिक्षा क्या है कि आपका जो ज्ञान है, आपकी जो नॉलेज है, वो कैसे बढ़ रही है, ठीक है, उसमें कैसे वृद्धि हो रही है, उसमें परिवर्तन लाने की प्रक्रिया क्या है, कैसे आप उसमें परिवर्तन ला रहे हैं, ठीक है। मनोविज्ञान में इसी व्यवहार को और इसी जो आपकी डेवलपमेंट हुआ है उसको पढ़ना है। यानी देखिए दो चीज़ें हैं, अगर एजुकेशन की, शिक्षा की बात करें हम लोग, शिक्षा क्या है, तो शिक्षा में आप क्या पढ़ रहे हैं कि आपके मतलब जो आपका विकास कैसे विकास हो रहा है, प्रगति हो रही है, ठीक है। और मनोविज्ञान में इसी विकास को, इसी विकास को हम लोग मनोविज्ञान में पढ़ेंगे, ठीक है, कि ये कितना आपका मनो, कितना विकास हुआ है, क्या आपका बिहेवियर है। शिक्षा में क्या हो रहा है, आपका बिहेवियर चेंज हो रहा है, बिहेवियर क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, बिहेवियर अच्छा हो रहा है आपका। और मनोविज्ञान में आप यही बिहेवियर पढ़ेंगे कि बिहेवियर कैसा है। समझ में आ रहा है ना आप, आप लोगों को। शिक्षा में जिस चीज़ को हम लोग डेवलप करते हैं, मनोविज्ञान में हम उसी को पढ़ते हैं कि क्या डेवलप हुआ है, कितना डेवलप हुआ है, कैसे आप, कैसा आपका नेचर है, क्या है, ठीक है। तो यही है इसमें, इसका मतलब दोनों में संबंध है, कंफर्म है। तो मनोविज्ञान का शिक्षा पर प्रभाव देखिए, मनोविज्ञान का शिक्षा पर सम, मनोविज्ञान और शिक्षा का संप्रत्यय। देखिए, कभी शिक्षा ज्ञान का पहले क्या मानते थे हम लोग कि शिक्षा जो है ज्ञान का पर्यायवाची था, मतलब अगर आप में ज्ञान है तो आप शिक्षित हैं, या, या अगर या आप शिक्षित हैं तो आप में ज्ञान है, यही माना जाता था। लेकिन आप अब आप खुद सोचिए, क्या कोई बंदा अगर जैसे आपने b.ed किया है, आप आपके जैसे कई बच्चों ने उन्होंने b.ed किया होगा, कई लोग कर चुके होंगे, तो क्या उन्हें b.ed की सारी नॉलेज है, क्या उन्हें b.ed का सारा ज्ञान है? ये तो नहीं कह सकते अगर उसने b.ed किया कि तो उसने सारा उसको b.ed का पता ही होगा। तो पहले ये माना जाता था कि जितना आपका शिक्षित है उतना आप में ज्ञान है, तो पर्यायवाची माना जाता था दोनों को, लेकिन अब नहीं है। मनोविज्ञान ने ये स्पष्ट किया है कि शिक्षा ज्ञान का विकास और मनुष्य के व्यवहार में परिवर्तन लाने का साधन है, ठीक है। शिक्षा का मतलब ज्ञान नहीं है, मनोविज्ञान ने बताया। शिक्षा में बस आपका ज्ञान का विकास होगा, आपके व्यवहार में परिवर्तन आएगा। भाई एक अनपढ़ आदमी में एक पढ़े लिखे आदमी के व्यवहार में अंतर होता है, क्यों होता है? शिक्षा की वजह से होता है। तो ये काम है शिक्षा का, ये नहीं कि ज्ञानी हो जाओगे आप, ठीक। आज शिक्षा मनुष्य के व्यवहार में परिवर्तन करने का साधन मानी जाती है। आज ये ज्ञान का पर्यायवाची नहीं मानी जाती, आज क्या माना जाती है कि व्यवहार में परिवर्तन कैसे आएगा, ये माना जाता है। आगे देखिए, मनोविज्ञान और शिक्षा के उद्देश्य। मनोविज्ञान शिक्षा के उद्देश्य निश्चित करने में तो कोई प्रभाव नहीं डालता, परंतु वह दर्शन दार्शनिकों, समाजशास्त्रियों, राजनीतिक शास्त्रियों, अर्थशास्त्रियों द्वारा निश्चित शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने की संभावना स्पष्ट करता है। अब मनोविज्ञान ने देखो शिक्षा का जो उद्देश्य है उसको तो कोई चेंज नहीं कर सकता मनोविज्ञान, ठीक है। आपको जो पढ़ना है वो तो पढ़ोगे ही, उसमें तो कोई चेंज कर नहीं सकता। लेकिन जो उसका उद्देश्य है कि आप जो पढ़ रहे हो किस लिए पढ़ रहे हो, उसका उद्देश्य क्या है, उसको स्पष्ट करता है मनोविज्ञान, ठीक है। कि शिक्षा के किस स्तर पर कौन से उद्देश्य किस सीमा तक प्राप्त किए जा सकते हैं। हम्म, जैसे मान लीजिए हमें पता है कि टेंथ क्लास का बच्चा इस लिमिट तक काम कर सकता है। भाई टेंथ क्लास का बच्चा जो है, अगर आप टेंथ क्लास के बच्चे को मान लीजिए आपने पुलिस फोर्स में भर्ती कर दिया तो वो उस पावर को संभाल नहीं सकता। तो ये हमें मनोविज्ञान से पता चलता है कि कौन से उद्देश्य किस सीमा तक प्राप्त किए जा सकते हैं। ये बच्चा जो है टेंथ क्लास का वो पुलिस में सीधे भर्ती नहीं हो सकता, इस सीमा को नहीं प्राप्त कर सकता, ये हमें मनोविज्ञान से पता चलेगा। फिर आगे देखिए, मनोविज्ञान और शिक्षा की पाठ्यचर्या। मनोविज्ञान स्पष्ट करता है कि बच्चों की शिक्षा उनकी जन्मजात शक्तियों और पर्यावरण के आधार पर होनी चाहिए। ठीक है, मनोविज्ञान ने बताया कि जैसा बच्चे की, जैसा जैसे जन्म पे बच्चे कुछ होते हैं, बहुत होशियार होते हैं, ठीक है, उनका एटमॉस्फेयर आसपास के सब लोग भी पढ़े लिखे होते हैं, उनके घर वाले पढ़े लिखे हैं, वो उनसे पढ़ने के लिए उन्हें प्रेरित कर रहे हैं, तो अगर ऐसा बच्चा है तो अच्छे से पढ़ सकता है, ये मनोविज्ञान बताता है। और कोई बच्चा मान लीजिए बहुत गरीबी में पैदा हुआ है, उसके आस उसके माँ बाप हैं, उसके भाई बहन हैं, कोई पढ़ा लिखा नहीं है, ऊपर से उसका दिमाग पहले से ही कमज़ोर है, तो क्या मानेंगे हम लोग कि वो उसे प्रॉब्लम रहेगी पढ़ने में। ठीक है, तो ये सब हमें मनोविज्ञान बताता है। और फिर देखिए, हाँ, बच्चों की आयु, रुचि, रुझान एवं आवश्यकता को ध्यान में रखकर ही हमें क्या करना चाहिए, बच्चों की पाठ्यचर्या का निर्माण करना चाहिए। भाई बच्चा कितना बड़ा है, कितना उसकी, क्या उसकी रुचि है, क्या वो चाहता है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग को बच्चे की पाठ्यचर्या बनानी चाहिए। ये मनोविज्ञान से हुआ है ये सब चीज़ें। फिर देखिए मनोविज्ञान और शिक्षण विधियाँ। मनोविज्ञान का सबसे अधिक प्रभाव शिक्षण विधियों पर पड़ता है। इस क्षेत्र में बहुत सारे परिवर्तन आए हैं। पहली चीज़ देखिए, मनोविज्ञान ने स्पष्ट किया है कि शिक्षा मनुष्य के व्यवहार में परिवर्तन करने की प्रक्रिया है। भाई ये तो हम लोग ऊपर ही पढ़ चुके हैं कि मनोविज्ञान ने क्या स्पष्ट किया है कि शिक्षा मनुष्य के व्यवहार में परिवर्तन करने की प्रक्रिया है, ये हमें पता चल गया। तो और ये किस पर डिपेंड करती है, बच्चे की जन्मजात शक्तियाँ कितनी कैसी हैं, भाई वो बच्चा कैसा है, उसका मेंटल पावर कैसी है और उसका बाहर का पर्यावरण कैसा है, इन दो तत्वों पर निर्भर करती है। ये आपको बहुत पॉइंट ध्यान रखना है, ये बार बार मैं बता रहा हूँ आपको कि जो बच्चे की शिक्षा किस पे डिपेंड करेगी, बच्चे का व्यवहार किस पे डिपेंड करेगा कि उसकी पहले की बच्चा जब पैदा हुआ तो उसकी जन्मजात शक्तियाँ कैसी हैं और उसका बाहर का पर्यावरण कैसा है। भाई लोग सपोर्ट कर रहे हैं उसे घर के या नहीं कर रहे हैं। अगर आपके घर वाले भी आपको सपोर्ट ना करें तो आप भी ढंग से पढ़ नहीं पाएंगे। हम्म, या अगर पढ़ भी पाएंगे तो जितने अच्छे नंबर आपके आने चाहिए, जितने अच्छे से आप पढ़ सकते थे उतने अच्छे से नहीं पढ़ पाएंगे। हम्म, तो इन दो चीज़ों पे डिपेंड करती है। ठीक है, किसी भी स्तर के बच्चे को शिक्षण विधियाँ उस स्तर के बच्चे के जन्मजात शक्तियों का रुझानों पर आधारित निर्मित होनी चाहिए। ठीक है, छोटे बच्चे जैसे अब हम लोग एग्जाम्पल देते हैं कि शिक्षण विधियाँ कैसे, जैसे छोटे बच्चे हमेशा खेलना चाहते हैं, हम्म, तो उन्हें खेल खेल में सिखाना चाहिए। जैसे आपने देखा छोटे बच्चों के लिए वो काउंटिंग वाला कैसे आता है, वो एक खिलौना टाइप का होता है, ऐसे बना होता है, उसमें ऐसे गोले गोले लगे होते हैं, तो इनसे काउंटिंग सिखाई जाती है कि हाँ ये वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, ठीक है, ताकि वो खेल खेल में सीख पाएँ। ठीक है, अब बड़े बच्चे कैसे होते हैं, वो भाई समूह बनाना चाहते हैं कि आपस में मिलजुल के काम करें, तो सामूहिक क्रिया में तो उनको ऐसा अवसर देना चाहिए। और जो युवा होते हैं, यंग, वो तर्क वितर्क करते हैं, एक दूसरे डिबेट करते हैं, भाई कोई अपने आप को सही बताता है, कोई दूसरे को सही बताता है, तो उनका सिलेबस उनके अकॉर्डिंग होना चाहिए। फिर मनोविज्ञान और अनुशासन, मनोविज्ञान और अनुशासन में देखिए पहले क्या था, मनोविज्ञान ने मनुष्य की मानसिक क्रियाओं को तीन भागों में विभाजित किया है। ठीक है, भाई इंसान के अंदर कितनी क्रिया होती हैं, तीन होती हैं, ज्ञानात्मक, भावनात्मक, क्रियात्मक। ठीक, इससे यह भी स्पष्ट किया गया कि मनुष्य का संवेदनात्मक विकास भयपूर्ण भयपूर्ण पर्यावरण में नहीं किया जा सकता। मतलब अगर मनुष्य को अगर आप विकास चाहते हैं तो उसको डराए, डराइए नहीं। मान लीजिए कोई बच्चा पढ़ने में कमज़ोर है, आप उसे डराए जा रहे हैं कि भाई तुम तो कुछ नहीं कर पाओगे, आगे कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारा तो कुछ हो ही नहीं सकता। छोटा सा बच्चा आप उसे इरिटेट करोगे तो आगे क्या ही करेगा, ठीक है। तो अनुशासन पहले क्या था कि अनुशासन है आपको सब बिल्कुल हर चीज़ अरेंज होनी चाहिए, वो सब चीज़ें नहीं है। आपको क्या करना है, आपको प्रेम और सहानुभूति लेके आनी है। ये मनोविज्ञान ने शिक्षा में इंट्रोड्यूस कराया है, प्रेम और सहानुभूति, ठीक है। चूँकि अनुशासन का संबंध मनुष्य के भावात्मक पक्ष से है, क्योंकि जितना डिसिप्लिन कैसा है अपने इमोशनल चीज़ों पर डिपेंड करता है, इसलिए उसके अकॉर्डिंग हमें काम करना चाहिए। ये मनोविज्ञान ने बताया है। अगला पॉइंट देखिए, मनोविज्ञान और शिक्षक कि मनोविज्ञान और शिक्षक का क्या रिलेशन है। देखिए पहले क्या माना जाता था कि जो शिक्षक है वो ज्ञान का संप्रेषक है, मतलब शिक्षक जो है टीचर, यानी जो टीचर है वो ज्ञान बांटता है, अपनी नॉलेज दूसरे को पहुंचाता है। लेकिन आज ऐसा नहीं है। मनोविज्ञान ने क्या बताया कि ये तो इस पर डिपेंड ही नहीं है शिक्षा, शिक्षा तो पर्यावरण पर डिपेंड है और क्या कहते हैं जन्मजात शक्तियों पर डिपेंड है, ठीक। यानी इस पर डिपेंड नहीं है कि, कि टीचर क्या समझा पा रहा है। भाई टीचर काम मनोविज्ञान के हिसाब से क्या है, टीचर तो बस एक जो पर्यावरण चाहिए, जो आपको वातावरण चाहिए पढ़ने के लिए बच्चों का, सिर्फ उसका निर्माण करता है। सीखेंगे तो बच्चे स्वयं ही, ये मनोविज्ञान कहना है कि बच्चे खुद सीखेंगे, टीचर खाली वो पर्यावरण वो माहौल बनाएगा जिसमें बच्चा पढ़ सके। हम्म, परिणाम यह है कि शिक्षक को ज्ञान का संप्रेषक नहीं माना जाता, बच्चों के लिए सीखने की परिस्थितियों का निर्माणकर्ता माना जाता है, ठीक है। अब देखिए सेवेंथ पॉइंट है आपका मनोविज्ञान और शिक्षार्थी। मनोविज्ञान ने स्पष्ट किया कि बच्चों की शिक्षा उनकी जन्मजात शक्तियों और उनके बाहरी पर्यावरण पर निर्भर करता है, हम लोग पढ़ चुके हैं। मनोविज्ञान ने यह भी स्पष्ट किया कि भिन्न भिन्न आयु वर्ग के बच्चों की जन्मजात शक्तियाँ, रुचियाँ, रुझानों से भिन्न होती हैं। देखिए अब क्या है, मनोविज्ञान यह भी स्पष्ट कर चुका है कि बच्चे जो पढ़ते हैं वो दो चीज़ों पर डिपेंड करते हैं, ठीक है। एक तो उनकी जन्मजात शक्तियाँ कैसी हैं और बाहर का उनका पर्यावरण कैसा है। दूसरा ने मनोविज्ञान ने यह भी स्पष्ट कर दिया कि अलग बच्चे जिनकी एज अलग होगी, उनकी शक्तियाँ अलग होगी, उनका रुझान अलग होगा, उनकी रुचियाँ इंटरेस्ट अलग होंगे, ठीक है। अतः उनकी शिक्षा का विधान करते समय इसका ध्यान रखना चाहिए, यानी जब आप शिक्षा पढ़ा करा पढ़ाते हैं उन्हें बच्चों को, तो इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि कौन सा बच्चा कैसे पर्यावरण में पला बढ़ा है और उसकी एज क्या है, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए। इससे शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षार्थियों का महत्व बढ़ा है। इससे क्या हो गया, पहले देखिए क्या था कि हम लोग मानते थे कि जो शिक्षा है वो टीचर पर डिपेंड करती है या सिलेबस पर डिपेंड करती है, लेकिन अब क्या माना जाने लगा है कि शिक्षा जो है, शिक्षा का केंद्र किसे माना जाते हैं, शिक्षार्थी को मानते हैं, ठीक है। आज वह शिक्षा का केंद्र माना जाता है कि बच्चा कैसा है, बच्चे पे डिपेंड करती है हर चीज़, ठीक है। पहले ऐसा नहीं माना जाता था, पहले टीचर पे कभी सिलेबस पे ऐसा कुछ माना जाता था कि केंद्र किसे माना जाता था, कहीं टीचर को कहीं सिलेबस को। अब माना जाता है कि बच्चा शिक्षार्थी जो है वही है शिक्षा का केंद्र, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, मनोविज्ञान और विद्यालय, अब पहले से विद्यालय भी चेंज हो गए हैं, मनोविज्ञान की वजह से विद्यालय चेंज हुए हैं। पहले विद्यालय में क्या था, बहुत कठोर स्वभाव रहता था, कठोर नियंत्रण रहता था, स्वभाव बहुत अजीब था लोगों का, टीचर्स का। टीचर परेशान, बच्चों को कहते हैं अगर कोई काम नहीं करता तो उन्हें डराते थे, भयपूर्ण पर्यावरण बना के रखते थे, मारते पीटते थे। लेकिन अब ध्यान दिया गया कि बल नहीं, इस मतलब आपको बल का प्रयोग नहीं करना है, आपको बच्चों को जो है प्यार समझाना है। प्यार समझाओ उन्हें कि, कि हाँ आपको ऐसे, और ये समझाओ कि आगे आप क्या बनोगे, कैसे करोगे, अगर आप अभी से ऐसा करोगे तो आपको बाद में क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी, इसलिए अभी से सही हो जाओ। आप समझाओ उन्हें, ठीक है, समझाओ, अच्छा माहौल बनाओ जिससे वो बच्चे पढ़ पाएँ। तो विद्यालय का माहौल चेंज किया है मनोविज्ञान ने। फिर लास्ट क्या है, मनोविज्ञान और शिक्षा की अन्य समस्याएँ, और भी समस्याएँ हैं। मनोविज्ञान ने शिक्षार्थियों की योग्यता, क्षमता, रुचि, रुझान सबकी परख करने में हेल्प करी है। हम्म, जिनकी सहायता से अब बच्चों को शैक्षिक एवं व्यावसायिक निर्देशन देना संभव हुआ है। अब बच्चों को हम लोग क्या शैक्षिक और व्यावसायिक दोनों निर्देश दे सकते हैं, पढ़ाई तो करवाते ही हैं, बाहर का क्या करना है बच्चों को ये भी बता सकते हैं। मनोविज्ञान ने मनुष्य की मनोवैज्ञानिक क्षमताओं को मापन के साथ साथ बच्चों की शैक्षिक उपलब्धियों के मापन की भी वास्तुनिष्ठ विश्वसनीय विधियों का विकास किया है। मनोविज्ञान की दम से हम लोग बिल्कुल ये पता कर सकते हैं कि जो बच्चे की उपलब्धियां हैं वो वैलिड हैं या नहीं है। भाई जैसे मान लीजिए आप लोग b.ed करके जा रहे हैं, ठीक है, अगर सपोज़ करिए b.ed में इंटर्नशिप ना हो, इंटर्नशिप होती है जो आपकी जिसमें आप लोग पढ़ाते हैं जाके बच्चों को, तो उसमें आपको प्रत्यक्ष बाकी सामने वाले समझ में आ जाता है कि आप पढ़ा भी पा रहे हैं नहीं पढ़ा रहे हैं। b.ed का कोर्स किस लिए है कि आगे जाके आपको टीचर बनना है, तो रियलिटी क्या है b.ed के कोर्स की कि आपको टीचर बनना है तो आपको वो पढ़ाना भी तो आना चाहिए, यानी कि आपको खुद की नॉलेज तो है, आगे आप बांट ही नहीं पा रहे हैं। तो मनोविज्ञान की हेल्प से हम लोग ये देख सकते हैं कि आप ऐसा कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, व्यावसायिक नीतियाँ मतलब जो विश्वसनीय है ये चीज़ या नहीं है, वास्तुनिष्ठ है या नहीं है, तो ये मनोविज्ञान की हेल्प से हमें पता चला है। देखिए अगला आपका टॉपिक है शिक्षा का मनोविज्ञान पर प्रभाव। अभी हमने क्या पढ़ा था, अभी हमने पढ़ा था कि मनोविज्ञान का शिक्षा पर प्रभाव, आप ये चीज़ जरूर ध्यान रखिएगा। अभी हमने पढ़ा था कि मनोविज्ञान ने शिक्षा पर क्या असर डाला है। अब अगला टॉपिक है हमारा शिक्षा ने मनोविज्ञान पर क्या असर डाला है, और इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो गई है। Thank you guys, have a nice day.